आपको तो मैं उठा के, अगर मेरा आप इस स्टूडियो में होते उठा के बाहर फेंक देती। आप हैं कौन?
गजब बेइज्जती है।
अरे मुसलमान पत्रकार नहीं है, अभी बिका नहीं है, मुसलमान ईमान वाला है।
navika जी।
शोएबजमई, आप किस तरह की भाषा कर रहे हैं? क्या भड़काऊ चीजें कहना आपका जन्मसिद्ध अधिकार है? आप सारे पत्रकारों पर उंगली उठा रहे हैं, आप हैं कौन?
ये फंस गया।
आप आए कहां से?
मुसलमान गोदी पत्रकार नहीं है।
आप हैं कौन जो आप पत्रकार की पूरी जमात को इस तरह से बोल रहे हैं? आप हैं कौन? आपको ये सर्टिफिकेशन अथॉरिटी दी किसने? आप हैं कौन? आप इस तरह की बेतुकी बातें करते हैं। कभी कहते हैं कि गरीब की जोरू है मुसलमान, कभी कहते हैं कि मुसलमान पत्रकार नहीं है, वो बिका नहीं है। आप हैं कौन? या आप दोबारा माफी मांगिए या आप इस शो में एक लफ्ज नहीं बोलेंगे और मैं आपको इस शो में बैठने नहीं दूंगी। आप हैं कौन?
यही नहीं, अभी और सुनिए।
आप हैं कौन उंगली उठाने वाले? आपको पता है हम जैसे लोग 30-30 31 साल अपनी जूते रगड़ कर काम कर कर यहां तक पहुंचे हैं।
अभी आप पूरी औरत जात को जोरू कह रहे थे, अभी पत्रकार को आप बिकाऊ कहते हैं। क्या क्या किस तरीके की भाषा इस्तेमाल करते हैं? What kind of man.
आप हमारे बारे में इस तरह से बोलेंगे? आप कौन से पत्रकारों से मिलते हैं मैं नहीं जानती, लेकिन आप सारे पत्रकारों के समुदाय के बारे में इस तरह की टिप्पणी करेंगे, आपको तो मैं उठा के, अगर मेरा आप इस स्टूडियो में होते उठा के बाहर फेंक देती।
गोदी मीडिया बिक चुकी है, मैं खुल के बोलूंगा आपको जो
आप हैं कौन?
<laughs> नहीं, इतना इतना गुस्सा नहीं करते, आपके बारे में नहीं बोला है भाई, आपके बारे में।
नहीं, तो आप पूरे पत्रकार समुदाय, आप अगर किसी के बारे में कह रहे हैं तो आप पहले नाम लेकर बोलिए और उसके साथ एविडेंस रख के बोलिए, और अगर आपको कुछ कहना है तो किसी कोर्ट ऑफ लॉ में जाइए। ये फजूल की बात सवाल पब्लिक का शो पर बिल्कुल नहीं चलेगी। और शोएबजमई, आपके जिस तरह की नफरत, जिस तरह की सोच और जिस तरह की बुद्धि आपकी है, मैं समझती हूं आपको एक भी सेकंड और देने से इस शो की गरिमा कम हो जाएगी।
गोदी मीडिया के पत्रकार।
रोज आते हैं इस उम्मीद पे आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं।
आपका फेडर मैं डाउन करती हूं क्योंकि आप जैसे लोग जो हैं नाकाबिले बर्दाश्त हैं। और मैं चाहूंगी कि आप अपने दिमाग का थोड़ा सा इलाज करवा लीजिए, क्योंकि जिस तरह की आपकी सोच है शायद आप बीमार हैं दिमाग से।